हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू एसे सी क्रैकर्स और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो क्लास नंबर 10 से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं बुक एन ऑथर्स वाला टॉपिक तो क्लास नाइन तक जो है हम लोगों ने तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक कंप्लीट किया था पहला हमारा टॉपिक था क्लासिकल डांस दूसरा टॉपिक था फोक डांस और तीसरा टॉपिक था हमारा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट ओके तो क्लास नंबर 10 से स्टार्ट होने जा रहा है बुक एन ऑथर्स वाला टॉपिक तो बुक एन ऑथर्स से र Indian authors, ancient book, foreigners, authors, historical, political और कुछ repeated वाले books भी पूछे जाते हैं तो ये जितने भी आप types देख रहे हैं जिस जिस types जो exam में question आता है उन सब को हम लोग यहाँ पर cover करेंगे और ये सबी जो है part wise होगा तो देखिए जो हमारा book and authors वाला topic है इसको हम लोग 4 part में cover करने वाले हैं और इसके लिए 2 दिन का time लगेगा तो यानि कि 2 दिन में हम लोग ये 4 part को cover करेंगे और जितने भी मैंने आपको यहाँ बताएं ancient book, historical book, foreigners, जो foreigners authors होते हैं वो Indian authors, political ये सारे types जो है हम लोग 4 तक में cover कर लेंगे और इसके लिए 2 दिन का time लगेगा और जब ये complete हो जागा हमारा topic तो जो next topic होगा वो होगा autobiographies का तो इससे भी related जो है exam में जितने भी question पूछेगा है साथ में expected mcq ये हमारा next topic रहेगा एक बर book and authors complete हो जाएगा तो और ये जितने भी videos बन रहे हैं ये सब का जो है playlist बन चुका है तो कोई भी अगर class आपका miss हो रहा है तो playlist से जो है आप लोग cover कर लेंगे तो चलिए start करते हैं first question के साथ तो पहला question है आप लोगों के screen पर कि who is the author of the book anomalies in law and justice तो anomalies in law and justice पुस्तक के लेखक कौन है तो देखिए ये जो है former supreme court के judge थे जिनका नाम है R.V. रविंदरन जो है ये है इस book के author anomalies in law and justice के important किताब है एक्जाम में ये question पूछा गया था और इस बार जो है आप देख रहे होंगे नए presentation के साथ जो है ये class लिया जा रहा है तो यह जो है यहां पर जो आप figure देख रहा है ये कौन है तो ये मैं हूँ feel करना है कि रोशन सर है ये और ये board पर आपको पढ़ा रहे है question दे रहे है और आपको answer देते रहना है तो कैसा लगा ये वला आपको font तो आप comment करके जरूर बताएंगे चलिए next हमारा question है कि गोदान a famous novel was authored by Das तो गोदान एक प्रसीद उपन्यास है और ये किसके दोरा लिखा गया था तो ये बहुत important question है और ये repeated type वाले book है ये सब जो question है ये repeated वाले books हैं जो कि आपको किसी ना किसी exam में देखने को मिल जाता है और इसके author का नाम क्या है मुंसी प्रेम चंद है ओके मुंसी प्रेम चंद next question है कि who is the author of half girlfriend and one Indian girl तो एक और important book है जिसका नाम है half girlfriend and one Indian girl और इसके author का क्या नाम है तो right answer होगा यहाँ पर चेतन भगत चेतन भगत से related exam में question बहुत आते हैं three mistakes, two stages, यह half girlfriend and one Indian girl हो गया revolution 2020 इस type के books जो है वो किस से related होता है चेतन भगत से next question है कि who among the following was the author of buddhcharitr तो buddhcharitr के पुस्तक के लेखा कौन है यह भी एक तरह से समझे कि repeated वाले books है क्योंकि यह आपको हर exam में देखने को मिल जाता है तो right answer क्या होगा अश्व घोष होगा यहाँ पर right answer next हमारा question है poverty and unbritish rule in India इस book के author का क्या नाम है question number 5 आप लगों के लिए है बहुत ही easy question है तो इसका answer भी सबको आता होगा कि right answer यहाँ पर क्या होगा दादा भाई नैरोजी होगा correct answer grand old man of India भी कहा जाता है दादा भाई नैरोजी को next question number 6 में है कि कदामबरी इस book के author का क्या नाम है कदामबरी के author का क्या नाम है तो यह भी एक तरह से आप लोगों के लिए बहुत easy question रहेगा कदामबरी और right answer होगा यहाँ पर बानभट ओके बानभट next question है कि which of the following authors has written the famous novel Gulliver's Travels तो यह जो novel है Gulliver's Travels इसके author का क्या नाम है यह सब अभी जो question आप देख रहे हैं यह recent exam में पूछा गया था Delhi Police 2023 का जो exam हुआ था उसमें यह question पूछा था Gulliver's Travels के author का क्या नाम है तो right answer यहाँ पर क्या हो जाएगा जोनाथन स्विफ्ट होगा right answer तो जोनाथन स्विफ्ट ही जो है वो author है किस novel के तो Gulliver's Travels के next question है कि who was the author of राग दरबारी राग दरबारी यह जो book है इसके author का क्या नाम है question number 8 का right answer क्या होगा तो राग दरबारी के author का नाम है श्रीलाल शुकला ओके श्रीलाल शुकला जो है यह कौन है यह है राग दरबारी के author next है question number 9 who authored untouchable depicting the caste system तो कौन है इस book के author untouchable depicting the caste system के तो यहाँ पर right answer क्या होगा मुल्क राज आनंद हो जाएगा right answer यह सभी question को जो है आपको एकदम याद कर लेना है और यह जितने भी आपको part wise कराया जा रहे है book and authors यह पूरा अगर आप याद कर ले तो definitely question आपको यहीं से देखने को मिलेगा तो इसलिए सारे important question है इसका separate notes आप एकदम बनाते चलिए next question है किताब उल हिंद के author का क्या नाम है यह भी important book है तो देखें यहाँ पर question आपसे पूछा जा रहा है कि कौन है author किताब उल हिंद के और इसका right answer क्या होगा अल बिरूनी होगा यहाँ पर right answer next question है the English novel Heart of Darkness was written by which of the following authors तो यह जो novel है और यह English novel है और इसका नाम है Heart of Darkness और इसके author का क्या नाम है तो right answer हो जाएगा Joseph Conrad यहाँ पर right answer हो जाएगा okay Joseph Conrad next question है My Music, My Life इस book के author का क्या नाम है और यह famous सितार वादक है अब देखिए हम लोगों का जो topic था last topic जो इससे पहले हम लोगों ने cover किया था वो था musical instrument related musician अब वहाँ पर मैंने आपको बताया था कि कौन अगर आपको अच्छे से याद होगा तो आपको मालूम होगा कि सितार प्लियर कौन है यहां हिंट्स भी दे दिया है कि My Life, My Music यह जिसकी book है वो एक सितार प्लियर है और यहां अगर आप देखेंगे राम नरायन तो राम नरायन जो है यह क्या बजाते हैं शारंगी बजाते हैं जाकीर हुसेन तो आप जानते हैं कि तबला बजाते हैं हरी प्रसाच चोरसिया जो है यह फ्लूट बजाते हैं बांसुरी बजाते हैं तो रिमेनिंग कौन बजगे रवी संकर तो यही जो है सितार वादक है और इनी की यह book है My Life, My Music, My Life Next question है कि My Times and Autobiography is authored by whom तो किसकी यह book है My Times and Autobiography यह किसके द्वारा लिखी गई है तो इसका right answer होगा J.B. Kriplani होगा यहाँ पर right answer ओके J.B. Kriplani Next question है कि My Dateless Diary is a novel written by whom among the following authors तो यह जो novel है जिसका नाम है My Dateless My Dateless Daddy कौन है इसके author तो right answer होगा R.K. Narayan R.K. Narayan यहाँ पर correct answer है Next है अब passes to India अब देखिए यह जो book है यह समझे repeated book है इसी type के book को मैं आपको बोला हूँ कि repeated type बूचे जाते हैं exam में question मतलब यह सब ऐसे question है जो कि आपको हर exam में देखने को मिल जाएगा अब passes to India और इसके author का नाम है E.M. Foster E.M. Foster यहाँ पर हो जाएगा correct answer Next question है कि Who was the author of the great Indian novels The great Indian novels के author का क्या नाम है तो right answer यहाँ पर क्या हो जाएगा शसी थरूर होगा right answer तो ससी थरूर से related जितनी भी important books जो है वो exam में पूछे जाते हैं Next question है कि name the author of हिंद स्वाराज हिंद स्वाराज के author का क्या नाम है इसका answer तो मुझे लगता है सब को यहाँ पर पता होगा 100% लोगों को मालूम होगा जो भी यह वीडियो देख रहे होंगे कि हिंद स्वाराज के author का नाम है महात्मा गांधी महात्मा गांधी right answer होगा Next question है कि Who among the following is the author of Tariq A. मुबारक शाही तो Tariq A. मुबारक शाही के author का क्या नाम है अब यह एक अच्छा question है important question है और यहाँ पर right answer होगा यहाँ शिर हिंदी जो है यहाँ पर right answer होगा तो यहाँ शिर हिंदी यह है इस book के author Next question है Who among the following author the book title बर्ना परिचय तो बर्ना परिचय के author का क्या नाम है बर्ना परिचय के author का क्या नाम है तो right answer होगा इस्वर चंद्र विद्या सागर तो ठीक है यह है right answer इस्वर चंद्र विद्या सागर किसके author है यह बर्ना परिचय के Next question है Question number 20 Who among the following is the author of the book The Shadow Lines तो यह भी एक important book है The Shadow Lines इसके author का क्या नाम है तो right answer क्या हो जाएगा तो अमितव घोश होगा यहाँ पर right answer अमितव घोश Next question है Playing it my way अब यह जो autobiography है यह किसकी autobiography है और यह भी आपको हर एक exam में देखने को मिल जाता है यह autobiography Playing it my way और यह जो है यह सचीन तंदुलकर की यह autobiography है Okay Next question है My days is an autobiography written by whom among the following authors हलाकि मैंने आपको पहले ही बताया है कि यह जो autobiography वाला जो topic है यह book and authors वाले topic के बाद आपका कराया जाएगा और उसमें हम लोग सारे important autobiography को cover करेंगे तो my days फिलाल जो है यह autobiography है आरके नरायन की Okay आरके नरायन हो जागा यहाँ पर right answer Next question क्या है कि who among the following is the author of the book overdraft saving the Indian saver तो यह जो book है overdraft saving the Indian saver यह किस की book है कौन है इसके author तो right answer क्या हो जागा यहाँ पर उर्जीत पटेल होगा यह former जो है governor रह चुके हैं RBI के उर्जीत पटेल Next question है कि who among the following is the author of the epic poem राम चरित्र मानस तो राम चरित्र मानस के author का क्या नाम है कौन है इसके लेखक तो आप सब जानते हैं कि तूलसी दास जो है यह है इसके author Next question है The God of Small Things यह भी repeated question है exam में आपको देखने को मिल जाता रहता है The God of Small Things तो इसके author का क्या नाम है तो अरुन्धती रोय होगा right answer ओके अरुन्धती रोय यहाँ पर correct answer है तो फिलाल first part में जो है हम लोगोंने 25 questions जो है उसको complete किया है और यह 25 का 25 आपको याद हो जाना चाहिए जो part 2 है वो आज रात 9 बजे तक जो है class upload हो जाएंगी तो फिर वहाँ पर आप लोग part 2 को देखके comment करके बताएंगे कितना आपका score आया है ठीक है तो part wise इसलिए करवा रहे है ताकि class खत्म होने के बाद तुरंत जो है आप उन सारे books को याद कर ले क्योंकि एक बार में अगर 100 कराएंगे तो definitely है कि आप उतना question याद नहीं कर पाएंगे तो part wise करते रहेंगे तो मज़ा भी आता रहेगा ठीक है तो दो दिन का target रखा गया है इस topic को complete कर दिया जाएगा और इसी तरीके से आने वाले जितने भी important topics हैं 2024 exam के लिए वो सब आपका complete करा दिया जाएगा YouTube पर है YouTube और Unacademy पे तो आज Unacademy पे कोई class नहीं है इसलिए आपको information नहीं दिये है तो कैसा लगा ये class तो मिलते हैं आप से next class में next part में तब तक के लिए all the best